दोस्तों नमस्कार, आप सभी का दैनिक हिंदी कहानियाँ पर स्वागत है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने चैनल को Monetization के लिए भेजेंगे तो कौन-कौन सी बातों को ध्यान रखेंगे, क्योंकि होता क्या है कि एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो जाते हैं और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम भी पूरा हो जाता है, लेकिन जैसे ही आप अपने चैनल को Monetization के लिए भेजते हैं तो वहाँ से रीयूज़ कंटेंट देके वो आपके चैनल को डीमोनेटाइज कर देता है और ये प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा चल रही है। तो मैं आशा करता हूं कि आप वीडियो को एंड तक देखेंगे, क्योंकि तभी आपको पूरी बातें समझ में आएंगी और इन टिप्स को फॉलो करके आप अपने चैनल को एक ही बार में Monetize कर पाएंगे।
कि जब भी आप अपना चैनल Monetization के लिए भेजें तो ये गलती बिल्कुल भी ना करें।
तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए।
अगर आपने अपने चैनल पर ये गलती की है तो आपका चैनल Monetize नहीं होगा। तो इसलिए मैं आपको दो तीन टिप्स देने वाला हूं, जिनको आप अगर सही से फॉलो करेंगे तो आपका चैनल Monetize हंड्रेड परसेंट होगा, कोई भी रोक टोक उसमें नहीं आ सकती है। अगर आपका copypaste भी होगा तब भी आपका चैनल Monetize होगा। बस आप मेरी बताई इन बातों का ध्यान में ज़रूर रखेंगे, तभी आपका ये Monetize होगा। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको कोई भी दूसरे का कंटेंट यूज़ नहीं करना है। पॉइंट नंबर वन, आप कभी भी किसी का दूसरे का कंटेंट यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आपने दूसरे का वीडियो या दूसरे की म्यूज़िक जो कॉपीराइट फ्री नहीं है, अगर आपने उसको यूज़ कर लिया और मान लो आपका वही वीडियो वायरल चला गया, जैसे मैंने ये वाला वीडियो बनाया, मेरा ये वीडियो वायरल चला गया, इतना ज़्यादा वायरल भी नहीं है लेकिन चौरानवे हज़ार व्यूज़ इसमें हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा वायरल मैं इसको समझता हूँ। तो अगर मैंने इसमें किसी दूसरे का म्यूज़िक यूज़ किया होता या दूसरे का वीडियो यूज़ किया होता, क्योंकि यही जो वीडियो है इसने मेरे चैनल को Monetize करवाया है, तो अगर मैंने किसी दूसरे का यूज़ किया होता तो मेरा चैनल Monetize नहीं होता, क्योंकि इसी एक वीडियो की वजह से होता और इसी पर आता रीयूज़ कंटेंट, क्योंकि हमने दूसरे का इस्तेमाल किया है, तो मेरा चैनल Monetize नहीं होता। तो पॉइंट नंबर तो वन ये है कि आप कभी भी दूसरे का कंटेंट यूज़ नहीं करेंगे। उसके बाद में जो दूसरा तरीका है, मतलब दूसरा टिप्स क्या है, दूसरा टिप ये है कि आप हर एक, देखिए मेरा आप वीडियो देख लीजिए कोई भी, सभी का टाइटल जो है वो अलग-अलग है। किसी का टाइटल सेम हो सकता है भले, जैसे ये वाला और ये वाला, इन दो वीडियो का टाइटल तो सेम है, लेकिन आपके हर एक वीडियो का टाइटल एक ही जैसा होगा तो YouTube आपके चैनल को बिल्कुल भी Monetize नहीं करेगा। और ये बात ध्यान रखना। और इसकी वजह से काफ़ी सारे ऐसे चैनल हैं जो Monetize नहीं हो पा रहे हैं, सबका टाइटल सेम सेम ही लगा के वो अपलोड कर रहे हैं, चाहे आपका शॉर्ट वीडियो हो या फिर लॉन्ग वीडियो हो, अगर आपने सेम ही टाइटल रखा है तो आपका चैनल Monetize नहीं होगा। इसके अलावा ये तो हो गई बात टाइटल की, इसके अलावा बात है डिस्क्रिप्शन और टैग्स की। तो आप डिस्क्रिप्शन और टैग्स वो भी सेम नहीं रखेंगे। आप देखिए हमारे हर एक वीडियो में टाइटल जो है वो अलग है और मैंने डिस्क्रिप्शन सेम रखी थी, क्योंकि कुछ चीज़ें सेम रखनी पड़ती है ना, कुछ थोड़ा बहुत कॉपीराइट डिस्क्लेमर जो होता है वो, और कुछ थोड़ा बहुत अपने जो लिंक्स होते हैं वो तो रखनी पड़ेंगे आपको, लेकिन आप हर एक वीडियो में रखिए, कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, कब तक रखिए? जब तक आप monetization के लिए भेज नहीं रहे हैं, क्योंकि जब उसमें आप जो कीवर्ड डालेंगे वो सारे कीवर्ड आपके वीडियो को रैंक करवाते हैं डिस्क्रिप्शन में और टैग्स में। लेकिन जब आप monetization के लिए भेजिए तो आप उनको हटा दीजिए वहाँ से, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका चैनल मोनेटाइज होने में प्रॉब्लम हो सकता है। सारा डिस्क्रिप्शन और सारा टैग्स एक ही जैसा नहीं होना चाहिए। कुछ कुछ को हटा दीजिए, किसी वीडियो में कुछ को हटा दीजिए, किसी वीडियो में कुछ को हटा दीजिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो फिर आपका गड़बड़ हो जाएगा। तो अब तीस अगली टिप्स की बात करते हैं। तो अगली टिप्स ये है कि आपका जो वीडियो ज़्यादा वायरल गया है, मतलब जिस पे सबसे ज़्यादा वॉच टाइम और सबसे ज़्यादा व्यूज़ आए हैं, उस वीडियो को आपको अच्छे से फिर से अपना टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन ये चेंज कर देना है जब भी आप monetization के लिए अपने चैनल को भेजेंगे। और मैंने यही किया था, मैंने पहले काफ़ी डिस्क्रिप्शंस और टैग्स सेम रखे थे, लेकिन जब मैंने अपलोड किया, जब मैंने monetization के लिए भेजा तो मैंने उनको चेंज कर दिया। इसके बाद में आपको जो एक काम करना है वो ये करना है कि आप जो अपने चैनल पे कीवर्ड्स डालते हैं, हमने आपको एक वीडियो बना के बताया था कि आपको कौन-कौन से कीवर्ड डालने हैं, तो इसमें आप अपने, अपने ही कैटेगरी के जो आपके फेमस यूट्यूबर होते हैं उनका नाम या उनके चैनल का नाम यहाँ पे डालते हैं। बट जब आप monetization के लिए अपने चैनल को भेजेंगे यूट्यूब के पास, तो आपको वो सारे यहाँ से हटा देने हैं। बाद में आप मोनेटाइज होने के बाद भले ही डाल दीजिए, जैसे मैंने तो नहीं डाले हैं अब भी, लेकिन अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं बाद में, लेकिन पहले नहीं डालेंगे। मतलब पहले डालिए, लेकिन जब monetization के लिए भेजिए तो उनको हटा दीजिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो हो सकता है कि यूट्यूब को प्रॉब्लम हो इससे और आपका चैनल monetization के लिए वो डिसेबल कर दे। तो इसके लिए आपको फिर 30 दिन का वेट करना पड़ेगा, और एक यूट्यूबर के लिए 30 दिन तक वेट करना बहुत ही बड़ी बात है, क्योंकि आप monetization के लिए भेज दिए उसके बाद वापस हो जाए फिर बड़ी बात है। पहले तो आप काम कर ही रहे हैं, क्योंकि आपने 1000 सब्सक्राइबर और 4 घंटे का वॉच टाइम के लिए जो मेहनत की है वो तो आपको ठीक है, लेकिन बाद में अगर आपको 30 दिन वेट करना पड़ गया तो आपके लिए बहुत बड़ी बात हो जाएगी। और इसके अलावा आपको जो लास्ट काम करना है वो लास्ट काम भी ध्यान से सुन लीजिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका चैनल 100% Monetize होगा। जब भी आप monetization के लिए भेजिए तो जैसे ही आप भेज दिए उसके बाद में आपको एक फेस कैम वीडियो बना देना है। जैसे मैंने monetization के लिए भेजा तो मैंने अपना एक फेस कैम वीडियो बना दिया और ये वीडियो हमने अपना बना दिया।
सब मोबाइल चलाते हो?
यहाँ पे मैं नहीं दिखा सकता क्योंकि ऐड आ रहा है और अपने ही मोबाइल से अपना भी ऐड देखने पे प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए मैं आपको नहीं दिखा सकता। आप इस वाले वीडियो को देख लीजिए, थोड़ा सा ही भले बना दीजिए, एक मिनट का या डेढ़ मिनट का, तो आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। क्योंकि आपकी जो वॉइस पड़ रही थी, अपनी वॉइस को तो ज़रूरी डालना है हर एक वीडियो में, चेहरा आप भले ना दिखाएं, लेकिन जब आप, जब यूट्यूब देखेगा कि जो वॉइस थी वही चेहरे से इसने एक वीडियो बनाया है, इसका मतलब ये बंदा जो है ये सेम है, इसका मतलब ये फेक नहीं है, ये रियल बंदा है जो अपनी वॉइस को इस्तेमाल कर रहा है। तो इससे क्या होगा, यूट्यूब आपके चैनल को बिल्कुल ही Monetize कर देगा।
तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको इसमें बताई गई सारी बातें समझ में आई होंगी और आप इन चीज़ों को फॉलो करेंगे और अपने चैनल को एक ही बार में Monetize करेंगे। तो मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। तो अगर आपको कुछ भी और पूछना है या कोई भी प्रॉब्लम हो रही है आपको, तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट में, इंस्टाग्राम पे कहीं पर पूछ सकते हैं और आप हमें सपोर्ट कीजिए, हम आपके लिए ऐसा ही कंटेंट लाते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।